प्रवास पर हालमा प्रधाय मंत्री नरंद्रमुदी संबूतन करी रहा चाहिए गव्रव के साथ याद किया जा रहा है उन्हें सम्मान दिया जा रहा है आजादी के अमुरत महोसव मैं इस नए संकल्प के लिए मैं पूरे देश को बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं आज यहां मद्दप्रदेश के जनजातिय समाज का आभार भी व्यक्त करता हूँ बिने बिते अनेक वर्षों में निरंतर हमें आपका असने आपका विश्वास मिला है इसने हर पल और मजबुत होता जा रहा है आपका यही प्यार हमें आपकी सेवा के लिए दिन रात एक करने के लिए प्रेरणा देता है उर्जा देता है साथियों इसी सेवा बाव से ही आज आदिवासी समाज के लिए सिवराज जी की सरकार ने कई बड़ी योजनाओं का शुबारम किया है और आज जब कारकम के प्रारम में मेरे आदिवासी जनजातिये समू के सभी लोग अलग-अलग मंच पर गीत के साथ धून के साथ अपनी भावनाएं प्रगट कर रहे थे मैंने प्रयास किया उन गीतों को समझने के लिए क्योंकि मेरा यह अनुभव रहा है कि जीवन का एक महत्वपन कालखन मैंने आदिवासों के बीच में बिताया है और मैंने देखा है कि उनकी हर बात में कोई ने कोई तत्वग्यान होता है परपज ओफ लाइफ आदिवासी अपने नाजगान में अपने गीतों में अपनी परंपराओं में बक्खुभी प्रस्तूत करते हैं और इसलिए आज के इस गीत के प्रती मेरा ध्यान जाना बहुत स्वाभाविक था और मैंने जब गीत के शब्दों को बारी की से देखा तो मैं गीत को तो नहीं दोरा रहा हूँ नेकिन आपने जो कहा शायद देश धर के लोगों को आपका एक एक शब्द जीवन जीने का कारण जीवन जीने का इरादा जीवन जीने के हेतो बखुबी प्रस्तूत करता है आपने अपने नुर्त्य के द्वारा अपने गीत के द्वारा आज प्रस्तूत किया शरीर चार दीनों का है अन्त में मिट्टी में मिल जाएगा खाना पीना खुब किया बगवान का नाम भुलाया देखिए यह आदिवासी हमें क्या कह रहे हैं जी सच मुझ में बेशिक्षी थै कि हमें अभी सिक्षा बाकी है आगे कहते हैं मोज मस्ती में उमर बिता दी जीवन सफल नहीं किया अपने जीवन में लड़ाई जगड़ा खुब किया गर में उत्पाद भी खुब किया जब अंत समय आया तो मन में पच्छताना व्यर्त है धर्ती, खेत, खलियान किसी के नहीं है देखिए आदिवासी मुझे क्या समझा रहा है धर्ती, खेत, खलियान किसी के नहीं है अपने मन में गुमान करना व्यर्त है ये धन, दौलत, कोई काम के नहीं है इसे यहीं छोड़ के जाना है आप देखिए इस संगीत में, इस नुरुत्य में जो शब्द कहे गए है वो जीवन का उत्तम तत्वग्यान जंगलों में जिंदगी गुजारने वाले मेरे आदिवासी भाई बहनों ने आत्म साथ किया हो इससे बड़ी किसी देश की ताकत क्या हो सकती है इससे बड़ी इसी देश की विरासत क्या हो सकती है इससे बड़ी देश की पूंजी क्या हो सकती है साथियों इसी सेवा भाव से ही आज आदिवासी समाज के लिए सिर्वराज जी की सरकार ने कई बड़ी योजनाओं का शुबारम किया है राशम आपके ग्राम योजना हो या फिर मद्यप्रदेश सिकल सेल मिशन हो ये दोनों का एरकम आदिवासी समाज में स्वास्थ और पोशन को बहतर बनाने में अहें भूमिका नभाएंगे मुझे इसका भी संतोज है कि प्रदान मंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के तहट मुप्त रासन मिलने से कोरोनाकान में गरीब आदिवासी परिवारों को इतनी बड़ी मदन मिली अब जब गाओं में आपके घर के पास सस्ता रासन पहुँचेगा तो आपका समय भी बचेगा और अतिरित खर्च से भी मुक्ती मिलेगी आउश्मान भारत योजना से पहले ही अनेग बिमारियों का मुप्त राच आदिवासी समाज को मिल रहा है देश के गरीबों को मिल रहा है मुझे खुसी है कि मद्ध देश में जन जाती है परिवारों में तेजी से मुप्त टीका करण भी हो रहा है दुनिया के पड़े लिखे देशों में भी टीका करण को लेकर के सवालिया निसान लगाने की खबरे आती है लेकिन मेरा आदिवासी भाई बहन टीका करण के महत्व को समझता भी है स्विकारता भी है